आपका भी सपना है NDA, Air Force या फिर Navy जोईन करने का तो इंडिया की largest learning platform Unacademy आप जोईन कर सकते हो वहाँ पे subscription भी ले सकते हो वहाँ पे plus subscription अगर आप लेते हो तो आपको unlimited live classes मिल जाएंगी recorded courses मिल जाएंगे उसके लिए आपको बहुत ही गम पे करना होगा और referral code का use करोगे तो आपको काफी ज़्यादा discount भी मिल जाएगा साथी साथ आपको on academy पे बहुत सारे teachers मिल जाएंगे और वहाँ पे quiz लगाने का भी मौका आपको मिल जाएगा बहुत जल्दी मेरी भी live classes आपको वहाँ पे देखने को मिलेंगी और वहाँ सब कुछ आपको free provide कराया जाएगा मैं आपको अपनी जो id है वो भी दिखा देता हूँ तो अब मैं academy पे register हो चुका हूँ काफी time पहले से मैं था लेकिन अभी कुछ time बाद आपके लिए live classes लेकर की भी आ जाऊंगा मैं अगर आप मुझे follow करना चाहते हो तो देख सकते हो मेरी यह id है academy पे जाकर के search करके आप join कर सकते हो या फिर description में id का link है उसके through जागर के भी मुझे join कर सकते हो अनक academy पे जल्दी मिलेंगे वहाँ भी चलो अभी जुरू करते हैं और बात करते हैं हमारे topic पे इंडियन कोश्ट गार्ड के लिए जो नाविक डीवी की vacancy आई हुई है एक 2021 बैच के लिए उसके लिए आप लोग पूछ रहे थे कि मैं इस जोन से हूँ इस state से हूँ मेरे पास कितने percentage होने चाहिए ताकि मैं apply करो मेरे पास eligibility तो है लेकिन क्या मुझे apply करना चाहिए ऐसे सवाल थे आप लोग के तो जली जली उन सबी सवालों का जवाब देने वाला हूँ इस वीडियो में आगे बढ़ें के लेकिन उससे पहले बोलना चाहूँगा कि अगर आप चैनल पे नए हो अभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेले गन को जरूर प्रिस कर देना ऐसी वीडियो सबसे पहले पाने के लिए गैस देखो इसके लिए जो ऑनलाइन एप्लिकेशन की डेट है वो 30 नवंबर से लेकर के 7 दिसंबर 2020 के बीच में है और अगर आपका एड्मिट कार्ड आ जाता है आप सॉट लिस्टेड होते हैं तो आप ड इस्टी नहीं है या फिर फर्स सेकेंड और थर्ड रैंक होल्डर नहीं है किसी भी स्पोर्ट्स चेंपियंशिप में तो अगर आप वो है तो आपको 5% का एक्स्ट्रा रिलेक्सेशन मिलेगा ठीक है क्लियर है ये चीज तो तो अगर आप इस इलिजिबिटी क्रिटेरिया क फिर आपको ऑंडे करने की चांस से काटीया का चांस टो लेकिनिक करने केबाद ये जो जो होता है आपका यानि जोन में जो आपका जोन है वो क्यों सा जोन है उसके बाद आपका सेंटर कौन सा है और आपके स्टेट से कितने लोग एपलाई करते हैं यह सब चीजें उस पे डिपेंड करता है सब कुछ अगर यह सब है ठीक ठाक तो फिर आप यह साटलिस्टेड हो जाते हो ऑर साटलिस्टेड होते हो तभी आपके आपको एड्मिट कर्ड मिलता है तो अगर हम बात कर जोन वाइस तू देखो यह उपका ल्दाग ऑसान अग्योंगे और लिए इंहीं पे सामने तो इसमेंी हमा heaven देख प्रदेस अरतमर वंपर यह दो दो यह एखर कोर्ड और को पैड़ेग्रव और मनिपूर﹌ज ना गालन्ड रोगंड पुराई जो कि फोड़े कम पैसे रोज्त उर बिहार जारखंड वेस्ट बेंगॉल यह सब भी है बिहार जारखंड तो खास यह दो हैं जो की बहुत हायर परसेंटेज वाले स्टेट्स हैं तो इस तरीके से चीज़े होती है तो यह बोल पाना कि इस जोन में कम जाएगा इस जोन में ज्यादा कटफ जाने वाला है यह इसी किसी स्टेट में लेकिन अगर आप एपलाई नहीं करते हो अगर आपके पास अपने फोन से सिर्फ पांच से साथ मिनूट में आपलाई कर पाउगे तो यह सब चीज़े आपके लिए एजई है तो फिर आपने में क्या दिक्कत है वैसे एक चीज़ की guarantee मैं नहीं ले सकता हूँ कि आपका 100% जो है admit card मिली जाएगा आपको लेकिन इससे कुछ चीज़े सीखने को मिलेंगी कुछ experiences आपको होंगे जो कि आपको पता चलेगा और ये चीज़े बहुत ही जादा फाइदे मन्द होती है और इसी टाइम पे आपने ये कर दिया तो फिर उस टाइम पे ये जो experience आपका रहेगा वो काम कर जाएगा ये बोलने की कोशिस कर रहो बाकि अगर higher percentage है तो आप जरूर fill up कीज़ेगा और कम है तो आपके उपर depend करता है आपका मन हो तो आप कर देना otherwise नहीं भी कर सकते हो ऐसा कोई force नहीं कर रहो है कि आपको apply कर नहीं है बस आप कर सकते हो क्योंकि इसमें कोई fee नहीं है और मैं वता दूँगा वैसे आपको apply कर देना अपने phone से और कितना time लगता है 5-7 minute में आप apply कर सकते हो इस तरीके से हो acontecendo है और एक exact percentage बोल पाना मुश्कील है क्यूकि ज़्यदातर यह higher percentage वालो को ही admid card देते है कि नहीं higher percentage वालों को ठीक है उसके बाद ऑद कम percentage वालों को देखा जाता होगा लेकिन ज़्यदातर higher percentage मालों का admid card आता है और यह reality है तो इस तरीके से होती है चीजी अगर आप इसमें आते हो इस criteria को follow करते हो देन आप apply करना है otherwise देख लो आपको क्या करना है तो इस वीडियो में ये बताना था I hope कि मैंने clear कर दिया हो अभी भी आपके मन में कोई doubt है तो comment section में comment करके पूछ लेना वीडियो को like and share जरूर कर देना अच्छी नहीं लगी हो तो dislike भी कर सकते हो इस वीडियो में इतना ही thank you so much guys